नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे चैनल पर। आज मैं आपके लेके आई हूँ बिल्कुल restaurant style paneer lababdar की सब्ज़ी की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे घर पर बहुत आसानी से बना सकते हो। तो चलो चलते हैं पनीर लबाबदार बनाने। पनीर लबाबदार बनाने के लिए मैंने गैस पर रख दी है कढ़ाई। तो इसमें ले लिया मैंने तीन से चार चम्मच ऑयल। तो ऑयल को मैं हल्का सा गर्म हो जाने देती हूँ। तो ऑयल यहाँ पे गर्म हो गया, इसमें डाल देती हूँ मैं एक चम्मच जीरा। तो जीरे के बाद मैं इसमें डाल दूँगी आठ, सात से आठ लहसुन की कलियाँ। जीरा अच्छे से पक चुका है, लहसुन की कलियाँ डाल दी। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी दो से तीन इंच अदरक। अदरक से ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो अदरक ज़रूर डालें। अदरक और लहसुन अच्छे से पक चुके हैं, यहाँ पर डाल दी दो हरी मिर्च। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी दो प्याज, जिसे मैं लंबा लंबा काट के लिया है। और तीस सेकंड के लिए मैं इन दोनों सारी चीज़ों को अच्छे से पका लूँगी। तो चलाते हुए तीस सेकंड के लिए पका लेना है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी दो टमाटर, जिनको मैंने मोटा मोटा काट के लिया है। तो टमाटर को भी मैं इसमें डाल देती हूँ। तो टमाटर को भी हमें ऐसे पंद्रह से बीस सेकंड के लिए अच्छे से पका लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह टमाटर ज़्यादा देर नहीं, बस पंद्रह से बीस सेकंड के लिए चलाते हुए इसे पका लेंगे। तो हल्के से सौटे हो जाएँ, सॉफ्ट हो जाएँ। तो यहाँ पे मैं इसे डाल दूँगी इसमें नमक। तो नमक से ना ये सब्जियाँ थोड़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाती हैं। तो मैं यहाँ पे नमक डाल देती हूँ वन फोर चम्मच। और सब्जियों के अकॉर्डिंग भी आप डाल सकते हो जितनी आपकी सब्जी हो। इसके बाद मैंने डाल दी खरबूजे की मैगी यहाँ पे दो चम्मच। उसका डालूँगी आठ से दस काजू। इनसे ना ग्रेवी में बहुत ज़्यादा थिकनेस आती है, तो ये ज़रूर डालें आप। खरबूजे की मैगी और काजू और बहुत ज़्यादा टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। होटल रेस्टोरेंट में जो भी कोई सब्ज़ी बनती है इसमें इन दोनों चीज़ों का तो यूज होता ही है। हमें होटल स्टाइल बना रही हैं तो आप ज़रूर डालें। इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी धनिया पत्ता थोड़ा सा। और धनिया पत्ता डालने के बाद मैं इसे पका लेती हूँ एक मिनट के लिए। तो चलाते हुए हम इसे एक मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। उसमें डाल दिया मैंने पानी आधा कप। पानी डालने के बाद मैं इसे फिर से मिला लेती हूँ। उसमें डाल दूँगी मैं दो तेज़ पत्ता। उसमें डाल दूँगी दो तेज़ पत्ते, उसका दो एक दालचीनी का टुकड़ा। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी चार हरी इलायची। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद ना मैं इसे अच्छे से मिला लेती हूँ और इसे ढक के पका लूँगी तीन से चार मिनट के लिए, जिससे हमारी सब्जियाँ जल्दी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। तीन से चार मिनट हो चुके हैं तो यहाँ पे मैं चेक कर लेती हूँ। तेज़ पत्ते और दालचीनी के टुकड़े को निकाल देते हैं और इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए साइड में। यहाँ पे मैं ले ली कढ़ाई, इसमें ले लिया मैंने ऑयल दो से तीन चम्मच। यहाँ पे मैं डाल दूँगी पनीर। तो मैंने ना 400 ग्राम पनीर को इसे मोटे मोटे क्यूबों में काट के तैयार कर लिया है। ज़्यादा छोटे छोटे हमें पीस नहीं करने हैं, क्योंकि जो होटल में बनता है ना, होटल रेस्टोरेंट में तो बड़े बड़े पीसों में ही लबाबदार पनीर को काटा जाता है। उसका मैंने डाल दी वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर चम्मच नमक, वो छोटे, बहुत ही कम डाला है मैंने नमक, और वन फोर चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर, बहुत छोटी वाली चम्मच थी उससे डाला है। इससे ना हम इस तरह से पनीर को पकाएंगे तो इसमें पनीर, इस मसालों का फ्लेवर हो जाएगा, पनीर फीका फीका नहीं लगेगा। तो आप ये प्रोसेस ज़रूर करें पनीर लबाबदार बनाते इस टाइम पे। इस प्रोसेस से ना बहुत ही अच्छा ये बन के तैयार होगा। तो मैं यहाँ पे इसे पका लेती हूँ। तो मैं ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं लाना है, बस हमें एक मिनट के लिए इसे पकाना है। यहाँ पे पनीर हो गया है, अच्छे से आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया। ज़्यादा देर हमें नहीं पकाना है। तो यहाँ पे हम पनीर को निकाल लेते हैं। तो सारे पनीर को मैं निकाल के एक प्लेट में रख लेती हूँ। उसी ऑयल में मैंने थोड़ा सा ऑयल और डाल दिया है। तो इस ऑयल को मैं हल्का सा गर्म कर लेती हूँ। तो यहाँ पे ऑयल हो गया गर्म, इसमें डाला मैंने वन फोर चम्मच जीरा। उसके बाद मैंने डाल दी इसमें दो हरी मिर्च बारीक चॉप करके। यहाँ पे मैंने ना एक प्याज को बारीक चॉप करके लिया है। और इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से अब भून लेती हूँ। प्याज को जब तक भूनना है तब प्याज का हल्का सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता, ट्रांसपेरेंट प्याज दिखने लग जाती, तब तक हमें प्याज को भून लेना है। तो आप देख सकते हैं प्याज को चलाते हुए अच्छे से भूनना है। तो आप सोच रहे होंगे इसमें दो ग्रेवी, जो लबाबदार पनीर होता है ना उसमें हमेशा दो ग्रेवी बनती है। एक हमने जो भी सारी सब्जियों को पकाया था, सॉफ्ट किया था, वो वाली ग्रेवी बनेगी, एक इस तरह से ग्रेवी बनेगी। होटलों में इसी तरह से बनती है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर। इन दोनों चीज़ों को भी डाल के मैं इसे अच्छे से पका लूँगी। मैंने अच्छे से डाल डाल के इन दोनों चीज़ों को भून लिया है। यहाँ पर डाल दूँगी मैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इसको भी डाल के यहाँ पे मैं इसे पका लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मसाला मेरा प्याज वाला कितना अच्छे से बन के तैयार हुआ है। तो इस ग्रेवी को ना हमें बहुत सॉफ्ट करना है। यहाँ पर डाल दिया मैंने एक टमाटर, इसको भी मैं अच्छे से पका लेती हूँ मिला के। तो इनको ना हमें अच्छे से पकाना है, अच्छे से मैश करना है। तो इसमें ना सब्जी में बहुत ही मेहनत है, क्योंकि बहुत दो ग्रेवी बनती है तो बहुत टेस्ट भी दुगना ही आता है। यहाँ पर डाल दिया मैं नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, जिससे हमारे टमाटर भी जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। और नम पूरी सब्जी में मैंने यहाँ पर नमक भी ऐड कर दिया है। इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी, जिससे हमारे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए। पानी डाल के मैं इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए ढक के पका लूँगी, जिससे टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएँ, क्योंकि हमें ज़्यादा मतलब नहीं रखना है ग्रेवी को, थोड़ा सॉफ्ट ही बनाना है। तो यहाँ पे टमाटर भी आप देख सकते हैं सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे अब डालेंगे हम शिमला मिर्च। कहीं होटलों में क्या होता है कि मोटा मोटा शिमला मिर्च को काट के डाला जाता है, मैं यहाँ पे बारीक चॉप करके डाल रही हूँ। शिमला मिर्च का बहुत बड़ा रोल होता है लबाबदार में, तो शिमला मिर्च ज़रूर डालें आप। तो यहाँ शिमला मिर्च को डाल के भी मैं इसे एक मिनट के लिए अच्छे से पका लेती हूँ। उधर मैं अपनी ग्रेवी जो मैंने पहले बना के तैयार की थी ना उसे छान लेती हूँ, जिससे हमारी ग्रेवी ना एकदम स्मूथ बन के तैयार हो, कोई उसमें मोटा पार्ट ना रहे।
तो मैं इस ग्रेवी को अच्छे से छान के तैयार कर लेती हूँ। तो इस तरह से छलनी में तान के पूरी ग्रेवी तैयार कर ली है। देखते हैं हम दूसरी ग्रेवी को जो हमारी बन रही थी। तो ये भी अच्छे से पक के तैयार हो गई है, सॉफ्ट हो चुकी है। तो मैं इसे थोड़े मिनट और पकाती हूँ और अच्छे से मैश ही कर लेती हूँ इस ग्रेवी को भी। तो इस तरह से ना पनीर लबाबदार ना बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही झटपटी बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर ये भी मैश हो चुकी है। यहाँ पर डाल देती हूँ मैं जो ग्रेवी हमने बना के तैयार की थी, इसको भी हम पका लेते हैं, इसमें डाल देते हैं। इसे चला के हम अच्छे से पका लेंगे ग्रेवी को भी। तो सारी ग्रेवी मैंने इसमें डाल दी है और इसे अब अच्छे से चला के पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, क्योंकि हमने मसाले सारे डाल चुके हैं पहले से। बस अब हम इसे डाल के अच्छे से पकाना है इस ग्रेवी को, जिससे इसमें टेस्ट अच्छा आए और थिकनेस ग्रेवी की अच्छी रहे। एकदम क्रीमी और लबाबदार हमें ग्रेवी चाहिए। इसमें डाल दिए मैंने तीन से चार चम्मच मलाई, घर की दूध की मलाई होती है ना, उसे मैंने अच्छे से मैश करके डाल दिया है, तीन से चार चम्मच। इसको भी डाल दिया मैंने। इसका डाल दिया मैं इसमें एक चम्मच बटर। इन सारे दोनों चीज़ों को डाल के मैं इसे अच्छे से पका लेती हूँ। ये मलाई है ना, ये सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट लेके आती है, एकदम क्रीमी टेक्सचर लेके आती है। तो क्रीम ज़रूर डालें। अगर आपके पास दूध की मलाई ना हो तो आप फ्रेश क्रीम होती है ना अमूल वाली, उसका भी यूज़ कर सकते हो। और मलाई सबके घर में ही होती है, इसलिए मैंने मलाई बोला है। यहाँ पे मैं इसे अच्छे से पका लिया है। इसमें डाल दिया मैंने कस्तूरी मेथी एक चम्मच हाथ से क्रश करके। और आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी में अच्छे से बॉल आ रहा है। तो अभी मुझे यहाँ पे ग्रेवी ना थोड़ी थिक लग रही है अभी, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसे थोड़ा पतला करूँगी, क्योंकि अभी हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे इसीलिए। तो यहाँ पे डाल देती हूँ मैं गरम मसाला। तो यहाँ पे मैंने वन फोर चम्मच गरम मसाला डाला है। सारे मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं, अब कोई हमें बेसिक मसाला नहीं डालना है। और मसा गरम मसाले को डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। इसे अच्छे से मिलाने के बाद मैंने एक मिनट के लिए पकाया और इसमें डाल दिया मैंने आधा कप गर्म पानी। ठंडा पानी नहीं डालना है, नहीं हमारा प्रोसेस रुक जाएगा। गर्म पानी डालोगे ना तो जो प्रोसेस में चल रहा है वो बनता रहेगा। यहाँ पर गर्म पानी डाल के मैं इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। और अब हम इसे पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए ढक के। तो एक बार बीच में मैं चेक कर लूँगी, तीन से चार मिनट के लिए पका लूँगी। तो मैं इसे अच्छे से पका लेती हूँ और चेक करती हूँ। तो अभी थोड़ा सा मैं इसे और पकाऊंगी, अभी थोड़ा सा मैं पतली और लग रही है। और सब्ज़ी इतनी मतलब एकदम जो ना अलग ही दिखेगी कि हमारी सब्ज़ी एकदम ग्रेवी अच्छे से बन के तैयार हो गई, ऑयल को छोड़ने लग जाएगी। उतना हमें पकाना है इसको। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर से रेड रेड मतलब ऑयल छोड़ने लग गई, तो मतलब ग्रेवी हमारी यहाँ पे पक्की हो गई है तैयार। तो इतना ही हमें ग्रेवी को पकाना है। तो यहाँ पे अपना मैं इसमें डाल दूँगी पनीर जो हमने फ्राई करके रखा था।
तो यहाँ पे एक एक करके सारे पनीर को इसमें डाल देना है। बहुत ही झटपट बन जाता है, खाने में बहुत ज़्यादा बिल्कुल आपको restaurant style टेस्ट आएगा, घर में ही आप बना लोगे, बहुत ही जल्दी बन जाएगा, कोई मेहनत नहीं है। अगर आपके यहाँ कोई मेहमान आ रहा है तो इस तरह से आप पनीर लबाबदार घर पे ही बना के ज़रूर ट्राई करना। वो आपके जो रिश्तेदार आपके यहाँ आएगा ना, वो ज़रूर कहेगा कि आपने रेस्टोरेंट से मंगाया, लेकिन आपका घर से इतना टेस्टी बनेगा बहुत ज़्यादा। उसके बाद मैंने इसमें डाला पचास ग्राम पनीर को ग्रेट करके। इस तरह से ना इसमें ना थोड़ी और ग्रेवी थिकनेस आ जाती है, बहुत टेस्टी लगता है। ये प्रोसेस ना बहुत ही अच्छा और टेस्टी सब्ज़ी को और बढ़ा देता है टेस्ट सब्ज़ी का, तो आप ज़रूर डालें। पनीर को डालने के बाद मैंने इसमें डाला धनिया पत्ता। इन सारी चीज़ों को मिला लेती हूँ, बहुत ही हल्के हाथ से मिलाना है। इसे मिलाने के बाद मैं गैस को कर देती हूँ बंद और हम चलते हैं अपने पनीर लबाबदार को सर्व करने। तो मैंने यहाँ पे अपने पनीर लबाबदार को सर्व कर लिया है और मैं इसकी गार्निश की है पनीर और धनिया पत्ते के साथ। अगर आपको मेरी सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कमेंट करना मत भूलना और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। फिर मिलूंगी नेक्स्ट।